दहीं के साथ भूल कर भी ना खाई ये 5 चीज़ हैं देखिए, दहीं खाना दोस्ता हमारे शरीर के लिए बहुत फायदिमन है इसमें कई दरगे वाइटमिन्स, मिनरल्स, कार्बोहाइडर्स और प्रोटीन पाया जाता है लेकिन आयरुवेट के अनुसार, कुछ ऐसे चीज़ें होती हैं जो हमें एक समय पर एक साथ नहीं खानी चाहिए जैसे लंच में हमने दो चीज़ें एक साथ खाली, है ना फिर ऐसा होता है कि हमारे शरीर में स्वेलिंग होनने लगती है कई बार हमारी स्किन के ओपर पैचीज आने लगते हैं, वाइट वाइट पैचीज दिखने लगते हैं और ऐसा हमारे साथ नहों, तो आपको पांच ऐसी चीज़ें ध्यान में रखनी है जो दहीं के साथ बिल्कुल भी नहीं खानी पहली चीजिकी बात करते हैं, वो है दोस्तों तर्बूज ध्यान रखना है, दोस्तों आपको कभी भी भूल कर भी दहीं के साथ तर्बूज नहीं खाना इससे बेहोशी तक हो सकती है और दूसरा आपके शरीर के किसी भी हिससे में स्वेलिंग आ सकती है आपकी टांगों में या कहीं पर भी सूजन आ सकती है इसलिए भूल कर भी दहीं के साथ तर्भूस तो बिल्कुल भी ना खाए दूसरी चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि आपको दहीं के साथ मचली नहीं खाने आपकी स्किन पर वाइट वाइट पैचिस हो सकते हैं तो अचा पर आपके सफेद रंग के धब्बे आ सकते हैं दूध हो या दही हो दोनों के साथ आपको मास मचली इसी चीज़ों का सेवन नहीं करना क्योंकि बाद में आपको इससे परस्ताना बढ़ सकता है इसलिए दूध हो या दही दोनों के साथ मचली खाने से बचे अगली चीज़ आपको ध्यान रखने हैं कि अगर आप डाइबिटिक के पिशेंट हैं आपको शूगर की समस्या है या पिर आपको ओबेसेटी यानि की मोटापा है तब दोस्तों आपको सुभा सुभा खाली पेट दही के साथ चीनी का सेवन नहीं करना बहुत लोग हैं दही में चीनी घोल कर खाते हैं लेकिन अगर आप डाइबिटिक या ओबिसिटी से परिशान है तो दही के साथ चीनी बिलकुल भी न खाएं बहुत ही बुरी चीज है चीनी दोस्तों डाइबिटिस को बढ़ा सकती है आपके मोठा पे को यह बढ़ा सकती है इसलिए ध्यान रगे कि सुभा खाली बेट आप दही के साथ चीनी का सेवन तो बिलकुल ना करें साथी साथ अगली चीज आपको दही के साथ जो नहीं खानी वो है आम दोस्तों आपने बहुत सारे लोगों को दही के साथ आम खाते हुए देखा होगा लेकिन दोनों की तासीर अलग-अलग है दही तासीर में ठंडा होता है और आम तासीर में गरम होता है इसलिए विपरीत तासीर होने के कारण ये हमारी पाचन क्रिया को असंतल कर देते हैं जिससे पेट में दर्ध होने लगता है टोक्सिंस की मातरा बढ़ जाती है साथ में दाहीं के साथ आपको कोल्टिंग नहीं पीना है इसी के साथ कुछ मसाले जैसी की लोंग का सेवन दहीं के साथ बिलकुल भी ना करें और यदि आप दहीं के साथ दूद पेते हैं तो आप दूद मन पीज़े क्योंकि पेट में जाकर दूद भी दहीं बन जाएगा ये सभी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी हैं इस इंफोर्मेशन को आप जादे से जादा शेयर करें सभी लोगों तक पहुंचाएं बहुत ही ज़रूरी इंफोर्मेशन है और वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्स्क्राइब करने वीडियो को देखने के लिए धन्यावाद